नमस्कार दोस्तों, मैं संजय आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं बात करने वाला हूं पोजिशनल स्ट्रेटेजी के बारे में। अधिकतर आपको सभी को पता है कि अपने पास पोजिशनल स्ट्रेटेजी ऑलरेडी है जिसके माध्यम से हम लोग ट्रेड करते हैं, लेकिन मैं मार्केट में रिसर्च करता रहता हूं। रिसर्च करने के बाद कुछ अच्छी अच्छी स्ट्रेटेजी मुझे मिलती है, वो आपके सामने शेयर भी करता हूं। तो जैसे कि आज जो मैं स्ट्रेटेजी आपके सामने लेके आया हूं, ये पोजिशनल स्ट्रेटेजी है पूरी, और इसके थ्रू अगर आप काम करते हो तो ये बात पक्की है कि 100% पैसा ही पैसा बनाओगे ही, और मैं आपको प्रूव करके दिखाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर इस हर स्ट्रेटेजी का कुछ, कुछ रूल होते हैं, कुछ नियम होते हैं जो कि हमें फॉलो करने पड़ते हैं। तो यहाँ पर ये स्ट्रेटेजी है, इसके भी कुछ रूल हैं, ये भी आपको फॉलो करने पड़ेंगे। तो सिंपल सा रूल है साहब, मैं आपको कुछ लिख के बता दूं, उससे आपको चीजें समझ में अच्छे से आएंगे। देखिए, आपने देखा होगा कि जब भी हम इंट्राडे में काम करते हैं तो इंट्राडे हम क्या हम क्या करते हैं, हम इंट्राडे में बाय भी करते हैं और सेल भी करते हैं। लेकिन जब हम पोजिशनल काम करने जाते हैं तो क्या होता है, कैश में हम ओनली बाय ही करते हैं, पोजिशनल में सेल नहीं करते। क्यों नहीं करते साहब? क्योंकि पोजिशनली अगर आप बाय करोगे तो आप उस स्टॉक को होल्ड कर सकते हो, जितना मर्जी हो, जितने दिन आप रखना चाहो उसको रख सकते हो। लेकिन अगर आपने उसको सेल कर दिया तो इंट्राडे के अंदर उसको आपको एग्जिट करना पड़ेगा, ये कैश का नियम कहता है। और जितने भी लोग यहाँ पर पोजिशनली काम करते हैं, सभी लोग कैश मार्केट में ही माल को उठाते हैं, यानी कि ओनली बाय करते हैं। तो इस स्ट्रेटेजी में ओनली आपको बाय ही करना है, सेल नहीं करना, ठीक है। तो ये चीज आपको क्लियर हो गई। अब हम चलो आगे बढ़ते हैं। ये मैंने बाटा इंडिया का आपका कैश का स्टॉक लगाया है यहाँ पर, ये पोजिशनली हम बात कर रहे हैं, डेली टाइम फ्रेम पे यहाँ पर बात चल रही है। तो यहाँ देखिएगा, आपको सिंपल क्या करना है, ओनली बाय ही करना है, सेल नहीं करना, इसको आप ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ देखिएगा आपका बाय का कॉल जनरेट हुआ ये वाला। अब आप डेट नोट कीजिएगा साहब, डेट आपकी कितनी है, 19/5/2021। तो यहां से हमने इसको एंट्री किया। एंट्री करने के बाद देखिएगा आपका फर्स्ट टारगेट कितना था, आप चेक करिएगा। तो एक चीज बता दूं, पोजिशनली जब हम लोग काम करते हैं तो छोटे छोटे टारगेट पे काम नहीं करते, हम बड़े टारगेट पे काम करते हैं पोजिशनल में। तो इसकी फर्स्ट टारगेट वैल्यू आपको देखिएगा, आप दिखाई दिया आपको, ये देखिएगा, ये ये रहा आपका मैसेज बॉक्स का ऑप्शन, इसमें आपका टारगेट फर्स्ट यहां पर लिखा है। तो भाई इसकी वैल्यू कितनी है, पंद्रह सौ अठहत्तर रुपए की, और आपका बाइंग प्राइस कितना है, चौदह सौ नवासी, उसको नब्बे मान लीजिए। और तो आपका फर्स्ट टारगेट कितना हुआ, फर्स्ट टारगेट हुआ आपका 88 पॉइंट का। अब यहां पर एक चीज देख लीजिएगा, सपोज कीजिए भाई उन्नीस पांच की बात चल रही है, उन्नीस पांच से आपका फर्स्ट टारगेट कितने दिन में अचीव हो गया, आठ छह दो हजार इक्कीस, यानी ज्यादा दिन आपको नहीं लगे।
तो यहाँ पर देखिएगा हमें 88 पॉइंट मिले। अब सपोज करें साहब का आप होल्डिंग वाला काम कर रहे हो, आपके पास ज्यादा मार्जिन नहीं है, आप ओनली 100 शेयर में काम करते तो कितना पैसा मिला, 8,800 रुपए। ठीक है, अगर आपके पास थोड़ा मार्जिन अच्छा है, अगर आप 500 शेयर से काम करते कितना पैसा मिला, तो ये मिला लगभग चवालीस हजार रुपए। यानी कि पोजिशनली हम लोग अगर देखें तो यहाँ पर हम क्या है, हम इजीली पैसा बनाते हैं और हर बार पैसा बनाते हैं। इंट्राडे में क्या होता है सर, इंट्राडे में थोड़ा रिस्क ज्यादा होती है, मुनाफा भी ज्यादा होता है। लेकिन पोजिशनल में क्या होता है, रिस्क कम होती है, मुनाफा ही मुनाफा होता है। तो यहाँ फर्स्ट टारगेट हम लोगों ने चेक किया। सेकंड टारगेट अगर देखें, सेकंड टारगेट की वैल्यू आपकी कितनी है, देखिएगा आपका सोलह सौ छियानवे रुपए की। ठीक है, तो सोलह सौ छियानवे का आपका सेकंड टारगेट है। एंट्री कहां से की थी, तो यहां पर आप लोग चेक कीजिए, यहां से देखिए आपकी एंट्री हुई थी। एंट्री होने के बाद ये रहा आपका फर्स्ट टारगेट। तो फर्स्ट टारगेट तक अगर आप कितना पैसा बना सकते हो यहाँ पर हम पहले कैलकुलेशन कर लेते हैं। जैसे कि देखिएगा आपकी एंट्री प्राइस जो रहेगी वो यहां पर रहेगी, आपका टारगेट फर्स्ट सेकंड थर्ड आपको यहां पर मेंशन होता है। तो एक बार बता दूं, पोजिशनली हम लोग जब काम करते हैं तो हमारा टारगेट बड़ा रहता है। आप देखिएगा फर्स्ट टारगेट कितना आपका पंद्रह सौ अठहत्तर रुपए का, और आपका बाइंग प्राइस कितना है चौदह सौ चौहत्तर, इसको आप चौदह सौ पचहत्तर भी लिख सकते हैं। तो ओवरऑल अगर हम लोग देखें तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट जो है वो है 103 पॉइंट का। अब यहां पर सपोज कीजिए अगर सिंपली आप 200 शेयर से यहां पर काम करते तो लगभग आपका मुनाफा बीस हजार रुपए का रहता। अगर यहां पर अगर आप काम करते पांच हजार शेयर, सॉरी पांच सौ शेयर से, तो आपका मुनाफा इक्यावन हजार का रहता। अगर आपके पास मार्जिन ज्यादा है और अगर आप हजार शेयर से यहाँ पर काम कर लेते तो आपका मुनाफा देखिए कितना रहता, लगभग एक लाख रुपए का। ठीक है, ये तो साहब फर्स्ट टारगेट है। लेकिन अगर सेकंड टारगेट हम लोग यहाँ पर जाते तो क्या होता, सेकंड टारगेट देखिएगा कितना है, सोलह सौ छियानवे रुपए का। ठीक है, अब यहां पर सोलह छियानवे आपका मतलब कि सेकंड टारगेट है, एंट्री प्राइस कितना था चौदह सौ चौहत्तर रुपए का, यानी पचहत्तर हम लोग लिख लेते हैं। तो लगभग 221 पॉइंट का यहाँ पर आपका टारगेट मिला। अगर सपोज कीजिए भाई सेकंड टारगेट अगर आपने यहाँ पर 200 शेयर से भी काम किया होता कितना पैसा हुआ, लगभग चवालीस हजार रुपए। और अगर यहां पर अगर जैसे बात करूं अगर 500 शेयर से काम किया होता लगभग आपका टारगेट होता, आप पैसा बनाते लगभग एक लाख दस हजार रुपए।
तो सिंपल से कहने की सर ये बात है कि आपको करना क्या है, मार्केट में जब आप काम करते हो, ठीक है, मार्केट में जब आप काम करते हो, होल्डिंग वाला अगर आप काम करते हो तो वहां पर कुछ नियम आपको फॉलो करना है, Software की मदद लेनी है, आप इजीली पैसा बनाओगे। तो सर ये तो हो गई आज की बात, अभी की बात। अगर हम इसका पिछला रिकॉर्ड चेक करें तो आपको बता दूं आपको करना क्या, जैसे कि यहाँ बाय था, हमने ट्रेड किया, हमने प्रॉफिट लिया। अब यहाँ देखिए पिछला देखिए, सेल बना, ट्रेड नहीं करना, ठीक है, बिल्कुल नहीं करना सेल इसको। बाय बना, फिर से हमें ट्रेड करना है। ट्रेड किया, टारगेट फर्स्ट हुआ, सेकंड हुआ और एग्जिट कर दिया। एग्जिट कैसे करते हैं बता देता हूं। यहाँ पर जैसे आपका बाय कॉल जनरेट हुआ, दोनों लाइन देखिए आपकी ग्रीन है, यहाँ से आपको एंट्री करनी है। जैसे ये दोनों ग्रीन लाइन है ये रेड में कन्वर्ट होगी, वहां पर आपको एग्जिट कर जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर सेकंड टारगेट तक भी आप एग्जिट कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर आपकी लाइन यहाँ पर देखिए एग्जिट उसने दे दिया, तो यहाँ पर आप भी एग्जिट कर सकते थे। यहाँ पर भी आपको शानदार रिटर्न मिला। आपको यहाँ पर देखिएगा लगभग अगर देखूं तो आपका मुनाफा यहाँ भी 200 पॉइंट के आसपास आपको मिला है। और पीछा रिकॉर्ड चेक करते हैं, यहाँ पर ये था 18/11/2020 का। इसके पहले चेक करते हैं, सेल कॉल बना, क्या करना है, इसको ट्रेड नहीं करना। और पीछे चलते हैं, बाय कॉल बना, इसको ट्रेड करना है। कब तक होल्ड करना है, जब तक ये रेड ना हो तब तक, या फिर सेकंड टारगेट तक। आप देखिएगा यहां से एंट्री हुई, टारगेट फर्स्ट सेकंड अचीव हुआ और यहां पर आपको एग्जिट करवाया। लगभग दो सौ अंठानवे पॉइंट मिले। सिंपल सी बात है, अगर दो सौ अंठानवे पॉइंट मिले, 500 शेयर से काम होता, कितना पैसा मिलता, लगभग 1.5 लाख रुपए। और पीछे चलते हैं, सेल बना, ट्रेड नहीं करना। पीछे चलते हैं, बाय बना, ट्रेड करना है। क्यों? क्योंकि सब हमें होल्डिंग करना इसलिए। 30/11/2018 को एंट्री हुई और यहां पर देखिएगा आपका 25/1/2019 को एग्जिट हुआ फर्स्ट टारगेट पे। और अगर मार्केट में अगर और होल्ड करते हैं आप तो देखिएगा सेकंड थर्ड टारगेट भी आपका अचीव हो गया। फिर से सेल बना, हमें यहां पर एंट्री नहीं करना, इसको अवॉइड करना। इसके पहले देखिएगा बाय बना, एंट्री करना, डेफिनेटली यहां ट्रेड करना, प्रॉफिट लेना। सेल बना, अवॉइड करना है। इसके पहले बाय बना, ट्रेड करना था। तो इस तरह आप अगर आप देखें, मैं आपको देखिए 2017 तक का मैंने रिकॉर्ड बता दिया, 5/1/2017 की बात चल रही है। और पीछे चेक करूं और सेल बना, अवॉइड करना। इसके पहले देखो 12/4/2016 की बात चल रही है, यानी कि कोई से भी सन में आप चेक कीजिएगा, कोई से भी सन में, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपको मतलब कि अभी का चेक करना, आप कभी कभी चेक कर लीजिए। देखिए 2014 तक की बात आ गई है, जब भी एंट्री करोगे तो पैसा मिलेगा ही मिलेगा। देखिएगा एंट्री हुआ यहाँ पर 2013 की बात आ गई है, तेरह ग्यारह दो हजार तेरह, यहां भी देखिएगा फर्स्ट टारगेट अचीव हुआ। इसके पहले देखिएगा, ये देखिएगा 27/5/2013 एंट्री हुआ, टारगेट अचीव हुआ। तो भैया अगर मैं देखूं, अगर मैं पिछला 10 साल का रिकॉर्ड भी यहाँ पर बताऊं आपको, हर बार आपको टारगेट मिलेगा। यहाँ देखो बाय हुआ दो हजार कितना बारह पे आ गए हम लोग, यहाँ पर देखो पैसा मिला, डेफिनेटली मिलता है साहब।
तो जो लोग काम करते हैं साहब बिल्कुल मार्केट में सही तरीके से वो लोग पैसा जरूर बनाते हैं। देखिए मेरे पास लगभग दस साल तक का डाटा था, मैंने आपको पूरा मैंने आपको बता दिया। पूरे पिछले मैंने दस साल का जो रिकॉर्ड बताया उसमें अगर मैं सिंपल से अगर बात करूं, सपोज कीजिए अगर फर्स्ट टारगेट भी लेते हो, ज़्यादा नहीं भी लेते हो, तो फर्स्ट टारगेट अपना कितना होता है, लगभग हंड्रेड पॉइंट का, ठीक है। एक मैं ओवरऑल मतलब एक एवरेज एंड प्रॉफिट जोड़ लेता हूँ, हंड्रेड पॉइंट का फर्स्ट टारगेट। सपोज करो हमारे पास ज़्यादा पैसा नहीं है, ओनली सौ शेयर से हम लोग काम कर रहे हैं, तो कितना मुनाफा हुआ, दस हजार का एक सिंगल कॉल पे। अगर मैं अगर बात करूं, ये एक सिंपल स्टॉक की बात की मैंने, एक स्टॉक की बात की है। यहां पर क्या होता है, हम लोग ज्यादा पैसा का इन्वेस्टमेंट करते हैं जहां पर हमें श्योरिटी ज्यादा मिलती है। सपोज कीजिए एक शेयर, एक हजार शेयर आपने एंट्री किए और फर्स्ट टारगेट लिया ओनली, कितना पैसा मिला, एक लाख रुपए। एक हजार शेयर से आपने काम किया, सेकंड टारगेट अचीव करा, कितना पैसा मिला, दो लाख रुपए। तो इस तरह अगर आप जब भी मार्केट में काम करोगे, हर बार अगर प्रॉफिट होगा तो डेफिनेटली आप मार्केट में अच्छे से अच्छा लिवरेज यूज करोगे, अच्छे अच्छे मार्जिन मनी यूज करोगे, ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा बनाओगे। तो सर ये तो हो गई बाटा इंडिया की बात। अगर आपके पास Software अगर है तो आप भी ये चीज़ चेक कर सकते हैं, पिछले दस साल का रिकॉर्ड आप चेक कर सकते हैं। Software ने आपको हर बार पैसा दिया है, तो पोजिशनल स्ट्रेटेजी आपको हर बार पैसा देती है। बस अंतर यह है कि आपको उसको कैसे काम करना है, उसको जो तरीका मैंने आपको बताया है इसको आपको फॉलो करना है। फॉलो करते चलो साहब, हमेशा पैसा बनाओगे। और ये मैं नहीं कह रहा, हमारे जो क्लाइंट हैं जो कि भाई पोजिशनल स्ट्रेटेजी में काम करते हैं, उनका खुद का एक्सपीरियंस ही है जो कि मैंने आपको शेयर किया। क्योंकि साहब बात ही होती है, मैं वो चीज़ें शेयर करता हूँ, जैसे कोई क्लाइंट है, आप अगर यूज़ कर रहे हो चीज़, अगर आप स्ट्रेटेजी मेरे शेयर कर रहे हो कि सर ऐसी ऐसी बात है, यहाँ पर भी सिस्टम, यहाँ पर देखिए इसमें वर्क कर सकते हैं, तो भी मैं आपको डेफिनेटली मतलब इसको यूज़ करता हूँ, शेयर करता हूँ। तो यहाँ पर ये स्ट्रेटेजी जो है ये मैं भी यूज़ करता हूँ, हमारे क्लाइंट भी यूज़ करते हैं, और ये सारी चीज़ें मैंने खुद ऑब्जर्व करके वो सब आपके पास में दी हैं, आपको मैंने सब चीज़ बताई हैं, आप इसको चेक कर सकते हैं और पूरा रिकॉर्ड इसका बिल्कुल आप चेक कर सकते हैं। अगर आप एक पोजिशनल ट्रेडर हो तो भाई डेफिनेटली इसको यूज करो, पैसा बस आपका वेट कर रहा है, जितना जल्दी आओगे उतना जल्दी पाओगे। अगर आप चाहते हो कि यार आपने बातें बता दी लेकिन मैं खुद देखना चाहता हूँ Software क्या वाकई वर्क करता कि नहीं करता, तो साहब ये रही हमारी कंपनी की वेबसाइट W W dot smarttradesystem. इस पर सिंपल सा आके आपको यहाँ पर देखिएगा रिक्वेस्ट डेमो को ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, डेमो फॉर्म आपको फिलअप कर देना है और सिंपल से यहाँ पर रिक्वेस्ट यहाँ पर देखिएगा सेंड मैसेज पर क्लिक कर देना है। इसके बाद लाइव मार्केट हमारे एग्जीक्यूटिव आपको कॉल करेंगे, आपको लाइव डेमो दिखाया जाएगा और डेमो जो होता है साहब बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, इसको डेमो जरूर देखें और जो भी आपके डाउट Software के रिगार्डिंग जरूर पूछें।
बस थोड़ा सा बदलाव कीजिए आपकी ट्रेडिंग में, आप डेफिनेटली पैसा बनाओगे, डेली बेसिस पे पैसा बनाओगे। इंट्राडे स्ट्रेटजी या पोजिशनल स्ट्रेटजी, हर स्ट्रेटजी में आप जरूर पैसा बनाओगे। हमारे Software की मदद से आप हर बार पैसा बनाओगे, यह बिल्कुल वादा आपका। तो बिल्कुल आप डेमो जरूर देखें Software के रिगार्डिंग, और आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अगर अच्छी लगे तो वीडियो जरूर लाइक कीजिएगा। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.